अगर आप भी अपनी पुरानी बुरी आदतों को छोड़ना चाहते हैं तो उसको आपको बदलना होगा अच्छी आदतों। एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको समझाना चाहता हूँ, आपके पास मान लीजिए स्कूटर है और अगर आपको स्कूटर चलाना छोड़ना है तो आपको मारुति कार लेनी ही होगी। तो इसीलिए छोटे मजे के चक्कर में आप अपना बड़ा मजा खो रहे हो, तो इसलिए आपको बुरी आदतों को छोड़ना होगा और अच्छी आदतों को पकड़ना होगा। आपको रिप्लेस करना है उस आदत को अच्छी आदत में, तभी आप उस आदत को छोड़ पाएंगे। तो दोस्तों ये एक ऐसी हैबिट है, अगर आप अपनी ज़िंदगी में इस हैबिट को अपनाते हो तो मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी लेता हूं कि आप अपनी बुरी आदतों को फ़ौरन छोड़ देंगे। आप सभी लोगों ने मेडिटेशन का नाम तो सुना ही होगा और आपने ये भी देखा होगा कि जो लोग मेडिटेशन करते हैं वो बोलते हैं कि हमें इससे कोई फ़ायदा नहीं मिल रहा है, बल्कि और नुकसान हो रहा है। वो इसलिए क्योंकि वो मेडिटेशन जो है गलत तरीके से करते हैं, इसी वजह से उनको फ़ायदे नहीं मिल पाते हैं। और अगर आपको जानना है कि मेडिटेशन करने के बाद आपको कैसी फीलिंग आनी चाहिए और इसके फ़ायदे क्या हैं, तो उसका मैं आपको एक एग्जाम्पल बताने जा रहा हूँ। जैसे ही आप सुबह उठते हैं, सुबह उठने का मतलब ये नहीं कि बारह बजे या एक बजे उठते हैं। कभी भी लाइफ में आप पाँच या छः बजे उठ के देखना, जो आपको ताजगी और जो एनर्जी उस टाइम महसूस होगी ना, ठीक वैसी ही आपको मेडिटेशन करने के बाद होनी चाहिए। और अगर आपको ऐसी फीलिंग नहीं आ रही है तो इसका मतलब समझिए कि आप मेडिटेशन गलत तरीके से कर रहे हैं। मैं आपको कुछ ऐसे नियम बता रहा हूँ कि अगर आप ये अपनी मेडिटेशन में अपनाते हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट फायदे मिलने वाले हैं मेडिटेशन से। सबसे पहले अगर आप मेडिटेशन बिस्तर पे बैठ के कर रहे हैं तो ये बिल्कुल गलत, कि आप अगर बिस्तर पर ही बैठकर मेडिटेशन करते हैं तो आपका फिर दोबारा से मन करेगा कि मुझे लेटना है, आपका दोबारा से दिल लेटने का करेगा, आराम करने का करेगा। तो इसलिए आपका माइंड मेडिटेशन में कम है, लेटने में ज़्यादा है। तो कभी भी अपने बिस्तर पर मेडिटेशन ना करें। हमेशा अपने बेड से दूर जाकर नीचे बैठकर चटाई बिछाकर उसके ऊपर बैठकर आपको मेडिटेशन करना चाहिए। जितने भी आप ज़मीन से जुड़े रहकर मेडिटेशन करेंगे उतनी ही अच्छी फीलिंग आपको आएगी। और एक और चीज़ बता देना चाहता हूँ, जब आप मेडिटेशन करें तो आपकी जो रीढ़ की हड्डी है वो बिल्कुल सीधी होनी चाहिए और माहौल ऐसा होना चाहिए कि उस टाइम आपके आसपास कोई ना हो और आपको डिस्टर्ब करने वाला ना हो। आपको कोई परेशान करे या ना करे ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि आपका मन आपको परेशान ना करे, क्योंकि ऐसा होता है कि जैसे ही आप मेडिटेशन में बैठेंगे तो फ़ौरन आपका मन करेगा मुझे ये करना है, मुझे वो करना है, क्या कर रहा है यार इसको छोड़। तो इसलिए आपका मन मजबूत होना चाहिए। आंखों को बंद रखना है और आपका सारा का सारा ध्यान अपनी सांसों पर होना है। किस तरह से आप सांस ले रहे हैं, किस तरह से आप सांस छोड़ रहे हैं, इन सब चीज़ों पर आपको ध्यान देना है। देखो स्टार्टिंग में तो कोई परफेक्ट नहीं होता है, ना कोई अपनी माँ के पेट से सीख के आता है, तो शुरुआत में आपको थोड़ा सा एफर्ट करना होगा इन चीज़ों में, लेकिन धीरे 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 आपको कोई भी एफर्ट नहीं करना होगा, ये खुद ब खुद होने लगेगा। और जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस गहरा होता चला जाएगा, ज़्यादा दिन बीतने शुरू हो जाएंगे, इतनी ही अच्छी आपको फीलिंग आने लग जाएगी। और फिर आप मेडिटेशन चाहे एक घंटा करिए, दो घंटा करिए, फिर आपको कोई रोकने वाला नहीं है, यहाँ तक कि आपका मन भी। एक बोनस पॉइंट एक और देना चाहूँगा मैं आपको कि अगर आप शुरुआत में मेडिटेशन कर रहे हैं और मेडिटेशन करते हुए आपका मन बहुत ज़्यादा भटक रहा है, तो आप किसी भी रिलीजन के हों, अपनी रिलीजन के, अगर मुस्लिम हैं तो कुरान और हिंदू हैं तो ओम का जाप, जिस भी रिलीजन के हों आप उसी रिलीजन के हिसाब से आप किसी भी एक मंत्र का जाप करते रहें और मेडिटेशन करते रहें। और एक बार जो आदमी मेडिटेशन में परफेक्ट हो जाता है, परफेक्ट का मतलब ये नहीं कि दुनिया में कोई भी किसी काम में परफेक्ट नहीं हो सकता, लेकिन हाँ इतना हो जाता है कि 15-20 मिनट तक आप अपने मन को संभाल सकते हैं और आसानी से आप मेडिटेशन में बैठ सकते हैं, तो फिर वो इंसान इतना योग्य हो जाता है कि अगर आपके सामने कोई भी अश्लील फोटो या अश्लील वीडियो आ रही है तो आप अपने आप को गलत काम करने से रोक सकते हैं। एक और इम्पोर्टेंट चीज़ बताना चाहूँगा, 12 से 18 साल की उम्र के जो बच्चे होते हैं उनके जो हॉर्मोन्स होते हैं इस टाइम में वो अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाते हैं। तो खासकर अगर वो इसी उम्र में मेडिटेशन करना स्टार्ट कर दें और इन चीज़ों को समझना स्टार्ट कर दें तो उनकी ज़िंदगी बहुत ही जॉयफुल और बहुत ही आसान हो जाती है, क्योंकि इस उम्र में ना तो दिमाग की सुनते हैं ना ही दिल की सुनते हैं, सिर्फ हॉर्मोन्स की सुनते हैं। जो फीलिंग्स हमारे अंदर आती है, जो हमें कंट्रोल कर लेती है पूरी तरह से, फिर ऑटोमेटिकली इंसान उसी में रोबोट की तरह चलता रहता है। तो दोस्तों I hope इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा मेडिटेशन के बारे में, और अगर आपको इसी तरह की वीडियोस और चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं, मैं इसी तरह की वीडियोस आपके लिए लेके आता रहूँगा। और वादा करता हूँ 2022 आपके लिए बहुत अच्छी वीडियोस से भरा होगा और आपको बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस देखने को इस चैनल पर मिलेंगे। तो दोस्तों अगर आप टेलीग्राम हमारा ग्रुप करना ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमारा TELEGRAM GROUP भी ज्वाइन कर सकते हैं। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं, और मैं इंस्टाग्राम पर लाइव आने की कोशिश करूंगा और आप लोगों की जो प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में इसी चैनल पर। तब तक के लिए thank you so much, take care and bye bye.